हेलो दोस्तों, स्वागत है एक नई वीडियो में। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं वही नया fridge घर पे आ गया है, तो सोचा क्यों ना इसका वीडियो बना के आपके साथ शेयर किया जाए कि इसके क्या-क्या फीचर्स हैं और ये fridge क्यों लिया और पुराने वाला क्यों निकाला। तो सबसे पहले बात करते हैं पुराने वाला fridge क्यों निकाला। जो पुराने वाला fridge था, पहली बात तो बहुत ही पुराना हो गया था, <laughs> नाइन टू टेन ईयर्स हो गए थे। और सेकंड थिंग, उसको, अ, सेकंड हैंड लिया था, तो इसलिए वो हो सकता है पहले तीन चार साल यूज़ किया हो जिसके पास था, तो ज़्यादा पुराना हो गया था। और दूसरा, कोविड के टाइम पे उसको एक डेढ़ साल तक बंद रखा क्योंकि हम सामान उठा के अपने घर चले गए थे। तो जब दोबारा उसको चलाया, अ, वापस शिफ्ट किया यहाँ पे, तो वो गैस वैस लीक होके मतलब काफ़ी दिक्कत देने लग गया था। तो फिर भी हमने दो सीज़न निकाले। तो जब बिल्कुल एकदम हाथ खड़े हो गए भाई, उसके बाद नया fridge ले लिया। नया fridge यही क्यों लिया? ये वाला fridge इसलिए लिया, जब हम ऑफलाइन देखते घूम रहे थे तो मुझे पता चला कि नीचे भी Freezer आता है। तो भाई ये Freezer नीचे है, इसमें उसका बहुत ही कम यूज़ होता है। और अगर हम fridge में सब्जियां या कुछ भी फ्रूट कुछ भी रखते हैं तो उसमें काफ़ी झुकना पड़ता है। तो झुकने से बचने के लिए ये वाला fridge बहुत ही अच्छा लगा मुझे। इसको बस ऐसे खोलो और काफ़ी ऐसे यूँ बढ़िया फीलिंग आती है कि आप ऐसे बस खड़े खड़े यहाँ से ऐसे सामान निकाल रहे हो fridge में से, सब्जियाँ वगैरह सारा कुछ। तो ऑफ इसको पसंद है, जो मॉडल पसंद किया वो ऑफलाइन पसंद किया गया था। और अभी जब अमेज़ोन में सेल चल रही थी उस टाइम पे जब मैंने देखा इस पे ऑफर्स भी बहुत अच्छे हैं, तो फाइनली मैंने ये fridge ऑर्डर करके मंगा लिया।
दोस्तों ऑनलाइन ऑर्डर करना आसान है, ज़रूरी नहीं कि डिलीवरी भी उतनी आसानी से हो जाए। भाई साहब ने मना कर दिया था कि फोर्थ फ्लोर पर डिलीवरी नहीं दूंगा, इवन if customer जो अमेज़न की पॉलिसी है वो ये नहीं है। बट जैसे तैसे करके हम fridge को ऊपर ले आए, क्योंकि लिफ्ट छोटी थी, बट बॉक्स हटाने के बाद जो है fridge लिफ्ट में बड़े आराम से आ गया और हम इसको ऊपर ले आए। घर पहुंचने के बाद हमने एक काम जो किया वो ये कि जो हमारा पुराना fridge था वो ऑलरेडी हमने एक्सचेंज में लगा दिया था, तो उसको भी बाय करने का टाइम आ गया था। ये हमारा नया fridge है, वो सामने भी रखा हुआ, और ये वाला जो है हमारा पुराना fridge जो लगभग पच्चीस सौ रुपये में एक्सचेंज हो गया। और सच बताऊं तो बाहर हमने भी मार्केट में ट्राई किया था तो यही कीमत कुछ जो है ऑफलाइन वेंडर जो थे वो ही दो हज़ार रुपये देने को तैयार थे, बट हमने अमेज़न को पच्चीस सौ रुपये में देना ठीक समझा। और अब भैया नया fridge आ गया तो पूजा पाठ से शुरुआत हुई। और ये जो fridge है हमारा बहुत ही प्यारा लग रहा है, थ्री स्टार रेटिंग वाला fridge है ये। यहाँ यहाँ पे कुछ जो इसके बेसिक या फिर मोटा मोटा जो तगड़े तगड़े फीचर है ना वो साफ साफ यहाँ पे क्लियरली मेंशन किए गए हैं। और ममता को ये fridge ऑफलाइन काफ़ी पसंद आ गया था, तो श्योर सी बात है ये भैया लेना ही था। और बाकी रही बात यहाँ पे fridge के अंदर क्या कुछ है वो मैं दिखाऊं, उससे पहले मैं एक चीज़ आपको दिखा देता हूँ। जो अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस होता है ना वो fridge का भी भैया उतने ही मज़े आते हैं जितना कि एक नए फ़ोन की अनबॉक्सिंग करते हैं। लेकिन एक चीज़ और बता दूँ, एक अच्छी चीज़ मेरे को लगी यहाँ पे भैया हिंदी में आज मेरे को पता लगा कि fridge को हिंदी में शीत कपाट गृह बोलते हैं। और मुझे लगता है भैया Haier को भी अमेज़ोन पे या फिर मतलब फ्लिपकार्ट की डिलीवरी वालों पे कोई भरोसा नहीं होता। तो जो अंदर आ, मतलब पैकिंग कर रखी थी ना इस fridge की, वो भैया बहुत ही ज़बरदस्त कर रखी है। हर चीज़ को पूरा सपोर्ट मिला हुआ था फोम के हेल्प से, और इवन जो है आप देख सकते हो यहाँ पे कि मतलब हर एक चीज़ को छोटा छोटा मतलब पार्ट्स में भी सब जगह सपोर्ट दिया गया है पूरा। मतलब कोई भी चीज़ जो है चाहे जितना मर्जी दूर ट्रांसपोर्ट कर लो अपनी जगह से नहीं लेगी। अंदर की जो ये है ना शेल्फ़ है, ये बनी हुई है भैया ग्लास की। मतलब पुराना जो fridge था उसमें प्लास्टिक की थी, मैं सच बताऊँ तो मैं तो एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहा था कि ग्लास की होगी, बट यहाँ ग्लास की है तो सीधी सी बात थोड़ा सा भैया देखने में प्रीमियम सा फील हो रहा है। और ये vegitable box है जो ऑलमोस्ट डबल है जो हमारा पुराना fridge है उससे तो। और ये नीचे fridger है, और fridger के अंदर अगर मैं बड़े वाले कंपार्टमेंट को छोड़ दूँ तो ऊपर एक छोटी सी ट्रे दी गई है, उसको आप ऊपर प्लेस कर सकते हैं। और इसमें भैया आप अपने और अलग से कुछ ट्रेज वगैरह इंस्टॉल करना चाहें तो वो भी बड़े आराम से आप रख पाएंगे, कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। काफ़ी बड़ा स्पेस है यहाँ पे, बोटल्स रखने का स्पेस है। और बाकी रही बात तो इसमें कुछ दिखाने लायक कुछ है नहीं, बाकी मैं इधर दिखा देता हूँ आपको। ऊपर एक छोटा सा पैनल है जहाँ से आप टेम्परेचर को कंट्रोल कर सकते हैं अपर यूनिट और लोअर वाले यूनिट का। साइड में यहाँ पे देख सकते हो कि इस साइड इसका मॉडल नंबर लिखा हुआ है, अगर आप देखना चाहें तो भैया यहाँ पे लिखा हुआ है, बाकी डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दी, डिटेल्स इसकी पूरी डाल दी है। बैक साइड से भी मैं थोड़ा दिखा देता हूँ आपको कि किस तरीके का दिखता है। पहले भी आप पुराने fridge में तो हमारे कुछ वायरिंग का सेटअप था, लेकिन ऐसे नए fridge में ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पे देख सकते हो नीचे जो compressor, compressor के साथ में एक छोटी सी जो वायरिंग होनी थी वो सब कुछ यहीं मिल गया है। और भैया ये डी फ्रोस्ट है या Frost Free है तो श्योर सी बात है पीछे पानी वगैरह निकलने का कोई मेरे को यहाँ पे प्रावधान दिखा नहीं है। और यहाँ पे कुछ कुछ डिटेल दी गई है, कंपनी की डिटेल्स यहाँ पे और साथ में कैपेसिटी दिखाई गई है। तो यहाँ पे ये मॉडल जो है दो दो कैपेसिटी में three twenty five, three fifty five, तो ये वाला जो है 325 लीटर की कैपेसिटी में है। और पावर कंजप्शन की डिटेल्स यहाँ पे क्लियरली मेंशन की गई है। वायर, वायर की क्वालिटी कोई कॉम्प्रोमाइज़ मतलब, अ, नहीं हुआ क्वालिटी के साथ, बढ़िया क्वालिटी की वायर है और डिसेंट लेंथ में बोल सकता हूँ।
कैसे देते हो बताओ?
बैक साइड से कुछ इस तरीके का नीट एंड क्लीन जो है देख सकते हैं, बढ़िया सा fridge.
कहीं से लग रहा है किसी कोने?
और नीचे की साइड आप देखेंगे तो यहाँ पे ये वाली लेग है ना जो, इससे हाइट जो एडजस्ट की जा सकती है ताकि अगर फर्श थोड़ा बहुत ऊंचा नीचे। और इस साइड जो है पीछे, अ, स्ट्रोल मतलब जो व्हील्स लगे हुए हैं, मेटल के व्हील लगे हुए हैं भैया, आगे पीछे या मूवमेंट करने में आपको कोई भी दिक्कत इसमें नहीं होगी। तो भैया fridge जो है अब ऑन कर दिया है हमने। इंस्टॉलेशन की कॉल तो एक डेढ़ घंटे बाद आई थी, बट उससे पहले भी हमने निकला तो हुआ ही था, तो हमने बस इसको सेट कर लिया और ऑन कर दिया। जो एलईडी लाइट है वो वाइट कलर की है, तो उससे थोड़ा सा और प्रीमियम फील आ रहा है। Fridger में कोई लाइट वगैरह यहाँ पे नहीं दी गई है, लेकिन ऊपर की लाइट जो है किस तरह ग्लो करती है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। और ये टेम्परेचर अभी दिखा रहा है करंट, ऊपर का जो fridge का है पाँच डिग्री और जो Fridger है उसका एटीन डिग्री है। कुछ कुछ मोड्स में इसमें एक हॉलीडे मोड भी, वो भी मेरे को बहुत ही अच्छा लगा। बाकी भी टेक्नीशियन आए, उन्होंने भी एक डेढ़ घंटे बाद एक्सप्लेन कर दिया था। और ये जो है आप देख सकते हो, इसको लॉन्ग प्रेस करके लॉक कर सकते हैं, अनलॉक कर सकते हैं और टेम्परेचर को अपनी मर्जी से सेट करके छोड़ सकते हैं। जो भी आपकी सुविधा हो या जैसा आपकी रिक्वायरमेंट हो वैसे इस टेम्परेचर को बड़े आराम से सेट किया जा सकता है। एक डिफरेंट वीडियो भी मैंने चैनल पर डाल दी है कि इसको कैसे टेम्परेचर को सेट करते हैं।
तो वही नए fridge में केसर इलायची मदर डेयरी का दूध ठंडा हो गया है और अब हम इसको पी के इंजॉय करते हैं, पार्टी करते हैं नई fridge की। लेकिन इस fridge में सिर्फ एक नेगेटिव चीज़ लगी, वो मैं, वो क्या है कि इसमें लॉक नहीं लगता। जैसे नॉर्मल अपना जो fridge है पहले वाला था उसमें चाबी लगती थी, इसमें नहीं लगती है। तो ये सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट लगा क्योंकि बेबी अभी छोटी है और दूसरा fridger नीचे है <laughs> तो वो इसी में बैठी रहती है। जब मैं ऑर्डर कर रही थी उस टाइम पे और जब हम ऑफलाइन भी देख रहे थे तो भी मेरे को लगा fridge में मतलब लॉक तो होगा ही, लेकिन ये आजकल fridge में नहीं आता है। बट ये नेगेटिव पॉइंट इतना भी बड़ा नहीं है कि इसका सॉल्यूशन नहीं हो सकता, इसका भी सॉल्यूशन है कि जो Child Lock है वो अलग से मिल जाता है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। आपको अगर ल-, अपने fridge में लॉक लगाना है तो आप उसको ख़रीद के लॉक लगा सकते हैं। तो जैसा कि अभी fridge को यूज़ करते हुए हमें सिर्फ चार पाँच दिन हुए हैं, तो परफॉर्मेंस के बारे में अभी ज़्यादा कुछ नहीं बोल सकते, वो जैसे जैसे टाइम बीतेगा उसके बाद पता चलेगा। अगर आप वीडियो को देख रहे हैं अब और आपका कोई क्वेश्चन है इससे रिलेटेड तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे उसका आंसर देने की। तो अगर वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you दोस्तों, बाय बाय।